Class 9th physics unit number 2 types of motion. तो आइए सबसे पहली motion को स्टडी करते हैं जो कि ट्रांसलेटरी motion है। तो ट्रांसलेटरी motion क्या होती है कि किसी भी बॉडी की ऐसी motion जो एक लाइन में हो, वो लाइन कर्व भी हो सकती है, वो लाइन स्ट्रेट भी हो सकती है, तो उसको हम ट्रांसलेटरी motion का नाम दे देते हैं। तो आइए इसको डेफिनेशन से पढ़ते हैं। तो इसकी डेफिनेशन क्या है? In translatory motion a body moves along a line without any rotation. अब रोटेशन का इधर मतलब क्या है? रोटेशन रोटेशन भी तो आप कहेंगे कि यार ये घूमना ही होता है, ठीक है। और आप डेफिनेशन की मैं थोड़ा आगे भी लिखता हूँ, the line may be straight और कर्व, ठीक है। अब आप कहेंगे कि भाई ये जो motion है आप कह रहे हैं कि ये एक लाइन में होता है और लाइन स्ट्रेट भी होती है, कर्व भी होती है। कर्व मतलब आप सोच रहे हो कि गोल गोल, हाँ आप बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं, गोल गोल। और आप ये भी कह रहे हैं कि विदाउट एनी रोटेशन, और रोटेशन का मतलब तो सुन लो, रोटेशन का मतलब होता है कि अपने फिक्स्ड पॉइंट के ऊपर वो गोल गोल घूमे, ठीक है, अपने फिक्स्ड पॉइंट पे, मतलब आप एक ही जगह पे खड़े हैं तो गोल गोल घूमना शुरू हो गए हैं, ठीक है। या फिर एक चीज को, मतलब मैं कहता हूँ एक स्टोन को मैंने ऐसे पकड़ा है, रस्सी के साथ बांधा है, उस स्टोन को मैं ऐसे ऐसे घुमा रहा हूँ तो ये मेरा ट्रांसलेटरी motion है, ठीक है। अगर वो स्टोन या फिर कोई चीज, जैसे आप टोप की बात कर लो, मतलब लट्टू जिससे आप खेलते हो बचपन में, वो लट्टू एक ही जगह पे अपनी जगह घूम रहा होता है तो वो रोटेशन कर रहा होता है, ठीक है। रोटेशन में और कर्व मूव करने में या सर्कुलर मूव करने में फर्क होता है, ठीक है। तो ट्रांसलेटरी motion क्या हुई कि एक बॉडी की मूवमेंट स्ट्रेट लाइन में भी हो या कर्व लाइन में भी हो तो उसको हम ट्रांसलेटरी motion का नाम दे देते हैं। तो इसको फर्दर तीन टाइप्स में एक्सप्लेन किया गया है। Linear, linear motion, linear motion क्या आएगी? स्ट्रेट लाइन motion, मतलब बॉल को आप ऊपर की तरफ फेंको, एक बॉल है जैसे ये है, इस बॉल को मैंने ऊपर की तरफ फेंका है, ये ऊपर से सीधा ही नीचे आएगा। तो straight line motion of a body is called linear motion. Linear mean straight, सीधा, ठीक है। फिर रैंडम motion, रैंडम motion का मतलब होता है इर्रेगुलर, कि मतलब इसकी कोई समझ ही नहीं आ रही हो कि यार ये किधर की तरफ मूव कर रहा है। Irregular, irregular motion of body, ठीक है। ये मोस्टली गैस मॉलिक्यूल्स होते हैं कि गैस मॉलिक्यूल एक कंटेनर के अंदर है, तो गैस मॉलिक्यूल कभी इधर जा रहा है, कभी इधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है, कभी इधर जा रहा है, कभी इधर जा रहा है, तो इसकी डायरेक्शन का पता ही नहीं चल रहा, इसकी motion का पता ही नहीं चल रहा कि किधर जा रही है, ये इर्रेगुलर motion हो रही है। तो इसको हम रैंडम motion का भी नाम देते हैं और इसको ब्राउनियन motion भी कहा जाता है। ये ब्राउनियन motion एमसीक्यूज में पूछा जाता है कि ब्राउनियन motion कौन सा motion होता है, रैंडम motion, और वो किस में पाया जाता है, गैस मॉलिक्यूल्स में, ठीक है। इसके बाद आते हैं हम सर्कुलर motion में। तो सर्कुलर motion क्या है जी, मैं अपना कलर चेंज कर लूं तो सर्कुलर motion की तरफ आते हैं। क्या, सर्कुलर, सर्कुलर, सर्कुलर motion, ठीक है। सर्कुलर motion क्या है जी, the motion of object in circular path, कि कोई भी बॉडी या कोई भी ऑब्जेक्ट जब सर्कुलर पाथ में मूव करती है तो उसको हम सर्कुलर motion का नाम देते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं ये एक रस्सी के साथ एक पत्थर बांध देता हूं, तो ये पत्थर ऐसे ऐसे घूमेगा और इस घूमने को सर्कुलर motion का नाम दिया जाता है, ठीक है। तो चलिए अब इसकी दूसरी motion पे चलते हैं जो कि हमारे पास है रोटेटरी motion. तो रोटेटरी motion क्या था जी, कि एक ही जगह एक फिक्स पॉइंट पे खड़े होके आप घूम ही जाएं, ठीक है, आप अपनी पॉइंट को चेंज ना करें, तो इसको हम कहते हैं the spinning, the spinning motion of a body about its axis, about its axis called rotatory motion, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप गाड़ी में तो कभी बैठे होंगे तो जब कोई गाड़ी चला रहा होता है तो उसका स्टीयरिंग व्हील होता है, ठीक है।
तो स्टीयरिंग व्हील कैसे मूव करता है? अपने एक्सिस पे। ये उसका येलो कलर का एक्सिस बना रहा हूं और वो ऐसे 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 मूव कर रहा होता है। यहाँ एक पहिया, ठीक है, फ्री इन motion नहीं होता, वो एक पॉइंट पे फिक्स हुआ होता है और एक पॉइंट के फिक्स में वो रोटेटरी motion कर रहा होता है, वो एक स्पिन कर रहा होता है। स्पिनिंग motion मतलब घूमना, ठीक है, वो अपने फिक्स पॉइंट पे घूम रहा होता है, तो इसको हम रोटेटरी motion कहते हैं, ठीक है। तो इसी तरह तीसरी motion पे आते हैं जो कि है वाइब्रेटरी motion. ये तो बड़ी मशहूर हो गई है, तो आप बचपन से सुनते आ रहे होंगे कि यार मेरा मोबाइल वाइब्रेशन पे था। तो वाइब्रेशन क्या होती है? गुड़ गुड़ गुड़, to fro to fro motion of a body about its mean position is called vibratory motion. मतलब कि एक बॉडी की टू एंड फ्रो motion को हम वाइब्रेटरी motion कहते हैं। To and fro motion of body about its mean position, mean position, ठीक है, कॉल्ड वाइब्रेटरी motion. के एक बॉडी की टू फ्रो motion को हम वाइब्रेटरी motion कहते हैं, ठीक है। और इसकी सबसे अच्छी एग्जांपल सी सा है, ठीक है, जो आप खेलते थे बचपन में, मतलब एक तरफ एक बंदा बैठ जाता था, दूसरी तरफ दूसरा बंदा बैठ जाता था, ठीक है। आप किताब में भी इस चीज़ को देख रहे होंगे कि एक बच्चा पहले ऊपर जा रहा है फिर नीचे आ रहा है, ये एक तराजू की तरह है, ठीक है, एक मेजरिंग बैलेंस की तरह है कि मतलब ऊपर नीचे जा रहे हैं, तो सीसा इसको कहते हैं, ठीक है। तो ये इसकी बड़ी अच्छी एग्जांपल है वाइब्रेटरी motion की, टू फ्रो motion कर रहा है ये। तो इसी तरह हमारा types of motion का टॉपिक भी कवर होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।